क्या आप भी आईपीओ में पैसे लगाते हो तो थोड़ा ध्यान से कहीं आप फ्रॉड के शिकार ना बन जाएं, क्योंकि ऐसा हुआ है और अब सेबी आईपीओ इन्वेस्टर्स के पैसे वापस करने में जुटी है। आइए जानते हैं पूरे मामले के बारे में वीडियो में आगे। साल 2003 से 2005 के बीच टोटल 21 आईपीओ के शेयर एलोकेशन के समय फ्रॉड हुआ और इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी ऑर्गेनाइज करके इस मामले को जांच करने का आदेश दिया था। कोर्ट ने सेबी से कहा था कि वो इन्वेस्टर्स आइडेंटिफाई करके उनके पैसे वापस करें। ऐसे में सेबी तीसरे चरण के जरिए टोटल ढाई लाख निवेशकों को करीब 15 लाख करोड़ के करीब लौटा रहा है। आपको बता दें कि इससे पहले सेबी ने अपने दो चरणों में इन्वेस्टर्स को पैसे लौटाए हैं। पहले चरण अप्रैल 2010 में टोटल 23 करोड़ के करीब निवेशकों को वापस किए थे। वहीं साल 2015 में दूसरी बार सेबी ने टोटल 18 करोड़ के करीब निवेशकों को लौटाए थे और इससे करीब ढाई लाख निवेशकों को फायदा हुआ है। और अब 24 अगस्त 2023 को इस मामले पर सेबी ने एक नोटिफिकेशन जारी करके जानकारी दी है कि अब तीसरे चरण में टोटल करीब ढाई लाख निवेशकों को करीब 14 करोड़ वापस लौटाए जाएंगे, जो आईपीओ फ्रॉड के दौरान गलत तरीके से लिए गए थे। इसकी प्रक्रिया 17 अगस्त को ही शुरू हो चुकी है। साथ ही इस नोटिफिकेशन में ये भी बताया गया कि आईपीओ फ्रॉड के दौरान लगभग 13 लाख इन्वेस्टर्स आइडेंटिफाई हुए जो इसके शिकार बने, जिसमें से करीब 10 लाख निवेशकों को पहले दो चरणों में पैसे वापस कर दिए गए हैं। वहीं लगभग 97 लोगों को इस प्रक्रिया से बाहर रखा गया है। क्या आप भी आईपीओ में पैसे लगाते हो? हमें कमेंट में लिख के बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही फ्रॉड अलर्ट वीडियोस के लिए हमारे चैनल Paisa Live को अभी सब्सक्राइब कर लें।